अपने पसंदीदा एक्शन मुवीज के लिए सब्सक्राइब करें एक्शन हिट्स और बेल आइकन दबाना मत भूलें तो करें एककला एक्शन मुवीज के लिए साथ औरो प्राइब करना मुवीज करें अब डिया भाल कियाओ आए स्वार प्राइब करें एक्शन मुवीज नियाओस्ति मुवी टेलो बेलिगें का बापने कि लगा नगार कि छोगे करने जह रखानल के नहीं दो जा रहा है हुआ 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 है हुआ हुआ है इसमें हसने की क्या बात है हसने रोने पी किस का बस है बाबु जी हसने वाली बात हो तो हसी आई जाती है बहुत क्या से लगते हो देखने में तो पढ़े लिखे लगते हो लेकिन इतना भी नहीं जानते कि पानी पानी में फर्क होता है शेहरी हो ना क्या मतलब? मतलब यह कि यह पीने का पानी नहीं है गंदा है यहां आओ यह लो यह हमारे गाओं के सबसे मीठे कुए का पानी है वाकी बहुत मीठा है गन्य के खेत के आसपास वाले कुए का होगा वैसे तुम यहां की रहने वाली हो तो फिर तुम्हें इस इलाके की सब जानकरी होगी हाँ हाँ क्यों नहीं हम तो यहां के चप़े चप़े से वाकिभ हैं यहां के नली नाले पेड़ पाहार सब बाबुजी सब तब तो एक और ऐसान करतो मुझ पर एक प्यासे की प्यास तो बज़ा दी तुमने अब एक भटके हुए मुसाफिर को रास्ता भी दिखा दो रास्ता तो हम बता ही देंगे लेकिन पहले ये तो पता चले कि तुम्हे जाना कहा है किशिंगर तब तो तुम सच-पुछ रास्ता भटक गए हो लेकिन तुम्हारी खलती नहीं है किशिंगर जाने वाले अक्सर रास्ता भटक जाते हैं लेकिन तुम्हारी किस्मत अच्छी है जो हम तुमको मिल गए आओ हम रास्ता दिखाते हैं देखो यहां से सीध है पिल्कुल सीध है तीस-पचीस कदम जाने पर काईने हाथ की तरफ मुड़ जाना तस-वारा कदम जाने पर एक जामुन का पेड मिलेगा फिर बहाए वहाँ थोड़ी धलान पड़ेगी वो तरने के बाद बिल्कुल सीध है चले जाना पस आगया किशिंगर समझ गया ना बिल्कुल सीध है रास्ता है समझ गया, समझ गया धनेवाद पानी के लिए और ये सीध है रास्ते के लिए भी नमस्ते बिल्कुल सीध है रास्ता है झाल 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 जा जा जारे जावे जा बई माना जा जा जारे जावे जा बई माना मुझे भूला न भूला तुझे दिले दिवाना जा जा जारे जावे मुझे भूला न भूला तुछे दिले दिवाना जा जा जारे जाबे जा बैमाना कि मुझे उ१षकी. तेरी मेरी पीत है जनम पुरानी, तेरी बिना धूरी मेरी तीम कहानी तुझ को की इच लाएगी ये जो प्रेम दोर है चाहे जा पई मगन होना मेरी और है कोई आसा नहीं मेरी यारे भुणाना जा जा जारे जावे जा गई माना मुझे भूला न भूला तुझे दिल्ले विवाना जा जा जारे जावे जावे माना मुझे जारे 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 दूरियों ही रहे के जो मुझे को चलाएगा चेन तुझे आएगा ना चेन तुझे आएगा दूरियों ही रहे के जो मुझे को चलाएगा चेन तुझे आएगा ना चेन तुझे आएगा धरती आसमान चप फैली दिल की टास है तुझको धूंड लावी फिर भी दिल पहास है नहीं बदले ये दिल बदले चाये जमाना जा जा जारे जावे जावे माना तुझे बोला न भूला तुझे दिल ये दिवाना जा जा जारे जावे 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 माना जा जा जारे जावे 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 माना झाल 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 बबाबा मेरा शंकर आ गया आ गया मेरा शंकर मुझे भगवान पर भरोसा है उसे आना ही था लेकिन बाबा उसने मुझे पैचाना नहीं परेशान मत हो बेटी जब तुम्हारा सच्या प्यार उसे खीच कर यहां ले आया है तो वो तुम्हें पहचान भी लेगा और उसे तुम्हारे पिछले जन्म का प्यार भी याद आ जाएगा अब सच कह रहे बाबा उसे सब कुछ याद आ जाएगा मुझे पैचान लेगा ना हाँ वेटी वो तुम्हें अवश्य पैचानेगा जब तुम्हें अपने पिछले जन्म का प्यार याद है तो भला वो कैसे बुला सकता है हाँ बाबा मुझे सब कुछ याद है वो दिन भ लीजी आगे आपकी मंजिर अब मेरा काम खत्मा मैं चलता हूँ कि अजी बसकता है तुम्हें आर यार यार । है f चुपकार, रुख जाओ ये सब क्या है? इम्तिहान, तुम्हारे बाजुओं का मैं देखना चाहती थी कि आज भी तुम्हारे बाजुओं में वो दम है या नहीं गोगा, आज से हमारे खास महमान है इन्हें इजजत से अंदर लेआओ आये ये है दिवान जी, यहां के सबसे खास आदमी हमारा सारा कारोबार यही संभलते हैं और ये है रूपा और रमेश, हमारी बड़ी बहन के बच्चे, ये यहां हमारी साथे हैं और ये मुन्शी जी है, रुपाए पैसे और कारोबार के कामकाज में दिवान जी की मदद करते हैं ये इस घर में हम से भी पुरानी हैं हमने कभी इन्हें नोकरानी नहीं समझा और ये चमपा, घर के कामकाज में बच्चे मदद करती है इसका नाम मकभूल है, और इसे तो तुम मिल ही चुके हो घुरों की देखभाल का काम इसके जिमन है ये हमारी बेटी है, आओ सीमा सीमा, इधार आओ परानी मा, बहुत खुशी हु इन से मिलकर लेकिन आपने इनके बारे में कुछ भी इनका नाम शंकर है, ये शहर में रहते हैं मैंने आप सबको इस वक्त इसलिये तक्लीव दी, क्योंकि बहुत खास बात है जो आप सबको बताना जरूरी समझती हूं मैंने सीमा बेटी की शादी शंकर के साथ करने का फैसला कर लिया मैंने आए कि मेरे मामाजी शृषी जुर मट्दास्ज आपके हैं मुचछी है उनको डूणते, डूणते, टातर के ठोखरे कहाते है यो पोपटिलाज तू؟ मामाजी, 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 मामाजी आपको साथ चेले बैटा थाहाँ तू यहाया? और दाता का मुच्छी ती, यह आपी कौन है? यह मेरा भांजा है, रानीमा बहुत परसों के बाद मिला है आप इसके किसी बात का बुरा मतमानना यह बेचारा किस्मत का मारा है अभी कुछ दिन पहले इस बेचारे का बड़ा भाई इसको यह बहुत चाता था स्वरिक्सिधार गया बगवान को प्यारा हो गया रानीमा, तुस दिन के बाद इसका दिल और दिमाग इसके काबू में नहीं रहा जब मैंने सुना तुम उससे रहा नहीं गया मैंने इस बेचारे को संदेशा भेजा कि बेटा, मेरे पास आजा यहां आब वहा बदलेगी तो शायद इसका दिल और दिमाग भी बदल जाए अगर आप किया गया हो तो इसे कुछ दिनों के लिए मैं अपने पास रख लू ठीक है मुझ्छी जी आप जितने दिन चाहें ने अपने साथ रख सकती है राणी माँ यह अभी सफर से आए हो, ठके होगे भोगा? जी राणी माँ मगर मुझे कर बात करेंगे, अभी जा के आराम करो इनने इनके कमरे तक पहुँचा दो चलिए ठीक है पागल हो गई बुडिया दिमाख खराब हो गया इसका शादी करेगी पता नहीं किस लफंगे को पकडलाई है मेरे दिमाग में यह चक्का समझ नहीं आ रहा है मेरी समझ में सब आ रहा है यह सबह में बहार निकलने की तर्कीबे हैं लेकिन मैंने भी कच्ची गुलिया नहीं खेली अपना हक ले बिना निकलना तो दूर खिलूंगी भी नहीं आसे लेकिन हमें करना क्या है हमें क्या करना है करने वाले तो यहां और बहुत बैखे हैं हम तो सिर्फ तमाशा देखेंगे मैं जानती हूँ तुम क्या कहना चाती हूँ लेकिन मैं जो कुछ कर रही हूँ सोच समझ कर कर रही हूँ क्या सोच समझ कर कर रही है जिस साथ में कुछ जानती तर नहीं जिस मैंने पहले देखा नहीं कौन है कहा से आया है क्या करता है मुझे कुछ नहीं मालूम, एक ऐसा अजनेभी के साथ आपने मेरी शादी तैय कर दी, ना मुझसे पूछा, ना मेरी सला दी शादी की सिर्फ बात की है, शादी तो नहीं की, और सब के सामने इसलिए की, क्योंकि ये बात पहलाना बहुत जरूरी है तुम तो जानती हो, कि हमारे उपर किसी वक्त भी मुसीबत आ सकती है, और मुझे पूरा भरोसा है, कि ये लड़का हमें उस मुसीबत से बचा सकता है ये, ये अकेला आदमी बचाएगा हमें हाँ, ये अकेला, तुम नहीं जानती उसे तो क्या आप जानती हैं हाँ, मैं जानती हूँ, अच्छी तरह जानती हूँ, कि पर, मैं शेहर से वापिस लोट रही थी ये ओषय मंचकर परकर अँका हाँ क्याँ जयएंदधगर अच्छीच्छ लिएधगरर अच्छीच्छीच्छ थीա कि अै Morning हॉईट हुईछक बाले। कि अच्छीच्छ अगुफ पु늦 रख। रखुफ। हुआ दो पुट हाँ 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 खाँ खाँ जबता है... आट एकाल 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 करते है कि अगाल आट। एकाल एकाल प्राद कर एकाल आट, आट। आट। टेख लेगे! यह लीजी है बेटा, तुमने एन वक्त पर आका जो हमारी मदद की, उसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद है इसमें से जितना भी चाहूं, ले सकती हूं तुम यह मत समझना, क्या हम तुम्हारे एहसान की कीमत चुका रहा है एहसान किस बात का? यह तो मेरा इंसानी फर्स था और फर्स की कीमत नहीं होती तहने दीजे इस अलाखे के रहने वाले हो? जी, नहीं तो पर यहां, अकेले वीराने में? क्या करेंगी जानकर? बस यह समझ लीजिए कि इस दुनिया में मेरा कोई नहीं अगर ऐसी बात है तो तुम हमारे साथ चलो हमें तुम जैसे इमानदार और बहदर आदमी की जरूरत है उस वक्त तो उसने आने से इंकार कर दिया था और आज उसकी मजबूरी उसे यहां खीच लाई है बस यू समझ लो बेटे इस वक्त उसे हमारी और हमें उसकी जरूरत है क्या बहुत रात हो गई जाकर सो जाओ कुछो भरोसा रखो क्याओ लाई क्या प्लूक वक्या क्या वक्या हुआ झाल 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 यह तो शुरुवात है किस बात के शुरुवात कैसी शुरुवात कौन था यह अक्मी प्रिष्ट आपकी हवेली में क्या हो रहा है यह आपको नहीं मालूम तो और किसे मालूम होगा यह हवेली है यह पागल खाना आते ही आपने मुझे पर एक पहलवान से हमला करवा दिय। उसके बात बिना मुझ से पूछे सब के सामने मेरी शादीते कर दी और अब आधी रात को एक अजनवी आदमी मेरे कमरे में चाकू लेकर घुसाया। इतने में ही डर गए। बैसी मामली बातों से नहीं डरता लेकिन मैं कोई बली का बकरा नहीं हूं जिसे आप किसी की भी भेट चला दें आपके कहने पर मैं अगर मुझे मालूम है तुम जाओगे नहीं। हाँ, मैं तुम्हारे बारे में सब चाहिए। तुम्हें पुलीस से बचने के लिए, सर छुपाने के लिए एक जग है चाहिए। और मुझे तुम्हारे जैसा एक बहादूर आदमी है। एक बात समझ में नहीं है। मेरे बारे में इतना कुछ जानने के बाबजू। आप मुझे से क्या चाहती है। बताती है। हमने एक बार पहले भी सीमा की शादी तेह की थी। एक बार बार एक बार एक बारे में नहीं है। वहाल सीमा यहाल है। वहाल रड घुम्हाल दोपए एक बारे टॉम्हाल यहाल जान बचाने की कोशिश में, बेचारे दिवान जी की दोनों टांगें हमेशा के लिए बेकार हो गई उस दिन से लेकर आज तक पूरी हवेली में उस डाकू का खौफ चाया हुआ है लेकिन वो सीमा सो क्यों शादी करना चाहता है? दौलत के लिए, इस हवेली के लिए, क्योंकि वर्सियात के मताबिक यह सब सीमा को मिलने वाला है उसके अठारे जन्म दिन पर, उसी दिन सीमा को उठाकर ले जाने की घंकी दी है उसने अब तो तुम्हें पता चल गया कि तुम्हें यहां क्यों बुलाया है उससे पहली बार मिलने के बाद हमें लगा कि तुम ही हमें इस मुसीबत से बचा सकते हो अब आके तुम्हारी मरसी है आप बेवगर रहे है raging मा जो भरोस आपने मुझ पर किया है उससे मैं तुटने नहीं दूगा लेकिन वह है कौण कहर सिं जरा देखो इसे देखो यह हमारा अत्मी है हमारा सर्दार कहर शिंग का आद्मी मार खाक्याया है मार खाक्याया है हवेली से उस हवेली से, जिसकी । कहर सिंञ के नम से कॉपती है सर्दार हवबार जोइस टुटे हुए मुऊ से हमारा नाम लिया हरामजादे, तुझे वहाद किस काम के लिए रखा था हेली पे नजर रखने कि ले सर्दार हाँ, नजर रखने के लिए मैं से किसंगा किसे नहीं सर्दार, किसी नहीं लेकिन जब मैंने देगा कि हवेली में ईक नया hattephrा है क्या कहा नशा कि और आधमी हां किसी के इसलिए मैंने सोचा क्या क्याक्ता क्या तू नहीं सोचा मकर्झू क्यों सोचा मझा मालूम नहीं के यहां कार और को यह स्वाइल कि सोचता यह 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 से ने करता हैं जो क्या शोचता है इसे लिए जिंदा है अगर तू तूनेव सोचा और तूने ते पहले यह próprio यह नहीं सोच romantic तैरे सोचना कान्जाब क्या होगा! सरदार! सरदार, मुझे वाफ कर दो! मुझे गलती होगा, सरदार! तो ने गलती की, यह सिर्फ तू जानता है! और कहर सिंह किसी को माप नहीं करता, यह सब जानते हैं! आया, सरदार! हुकम! दे तो मेरी नसवार की डिबिया, फैसला कर दूँ इस अराम जा देगा, ताला सोचता है मुझे माफ करतो सदार, अब सारी जिन्दे के कुछ नहीं सुचूगा, कुछ नहीं सुचूगा सदार अब ये नसवार तुझे माफ कर दे तो कर दे, मैं तो माफ नहीं करता छीक आ गई तो ठीक, वरना कस्म बंदूग के वन्हित दो, सर्दार कुछ वो अलगरना करते ह sono अगई तो ठीक, वरना कस्म बंदूग के अइव लचकपार्णो जञ टए की घ половी है अजयोर अजयोर होुई दो अजयोर अब देखा तुड़े अब आही जब यह साला मर गया एक मिनट पहले आजादी तो बच जाता बिचारा साड़े का दिमाग इने किसमत भी खराब थी नस्वारू नस्वारू जी जी सर्दार यह तो मर गया आपके गोली से कोई बचाया सर्दार नस्वारू तो कदा है वो तो हूँ मगर क्यों सर्दार अबे उल्लू क्या पक्षे आसली बासो रही गई न हम तो पूछना है बूल गए कि अवेली में जुड़े है आजमिया है वो कौन है कहां से आया है क्या है यह तो मर गया अब हम क जुड़िया चुक गई खेट गलत अरे चिड़िया कैसे चुक जाएगी खेट अपना खेट तो हमने नीचे सेखाने में पंतर रखा है वो साड़ा हवेली का वफादार कुट्था कुट्थ कुट्थ कि मर जाएगा मर जाएगा मर जाएगा ओहो थास बात तुम भूली गए इसलिए नस्वारो इसलिए हम तुझे इतना प्यार करते हैं अच्छा हुआ तुने हमें याद दिला दिया कि इस बुड़ों को जान से नहीं माना इसका जिंदा रहना बहुत सरूरी है आग तो इसी की लगाई हुई है ना पुझे की इसी के सामने साने के प्ली जी मिम साब आपका घुड़ा तैयार है और साब आप तो अपने बहादूर पर ही बेढ़ना पसंद करेंगे हाँ क्यों नहीं क्यों नहीं जिसके बस बहादूर जैसा साथी हो उससे किसी और की क्या जरूरत है इसमें हसने की क्या बात है कुछ खास तो नहीं बस यूहीं आपके बहादूर का नाम सुनकर मुझे बच्पिन के एक सैली आदा गई उसे कम दिखाई देता था मोटे मोटे ग्लास वाले चश्मे पहनती थी और उसका नाम था सुनेना अरे बूरा मत मानिये, नामों के चक्कर में अकसर ऐसा ही होता है पासवाले गाउ में एक भिकारी रहता है और उसका नाम भी अमीर-चंद है अमीर-चंद की अमीरी पर आपको शक हो सकता है लेकिन मुझे अपने बहादूर की बहादूरी पर बिलकुल शक नहीं यकिन नहीं आता तो आजमा के देख लीजिए, आपका शक भी दूर हो जाएगा, और ये नामों का हेर फेर भी खतम हो जाएगा नहीं, ये बात नहीं है, बात सिर्फ इतनी सी है, कि ये ठैरा शेरी घोड़ा, तांगा बगी बगी घीचनी के लिए तो ठीक है, मगर यहां के टेड़े मेरे रास्ते, इसके बसके नहीं है सुना, बाहदुर, अब तो दोस्तेरी इज़त का सवाल है, क्या कहा, क्या कहा, अरे जो सो बोल, आ, समझ गया, आदो मेम साब, मेरे बाहदुर के छोटी सी फर्माइश है, अगर आप रास्ता दिखाएंगी, तो यहां के टेड़े मेरे रास्ते भी चीदे हो जाएंगी, क् अब तो आदमाना ही पड़ेगा, अरे, क्या कर रही आप, मार से नहीं ज़रा प्यार से कोशिश कीजिए, मैरे लाड प्यार से पाला है मैंने अपने बहादुर को, मारेंगी तो बुरा मान जाएगा, मैरे लाड प्यार ने ऐसे थोड़ा सा अरियल बना दिया है, अरियल न तट्टू कहीं का, मेरी सलह मानो, तो किसी दोबी को दे दो, कपड़े वपड़े लादने के काम आ जाएगा, मैंने तो पहले ही कह दिया था, ये क्या खास दोड़ेगा, पालतू है, एकदम पालतू, पालतू हो, अपने सामने सब ठीक हो जाते, पोपतलाल स्टू? अप अ आप घोड़ सवारी का भी शॉक फरमाते हैं? घोड़ सवारी क्या? कोई भी सवारी हो, आप अभी देखिये, जैसे ही इसकी नाजुक नाजुक कमर पर, पोपतलाल को एक मजबूत सा लाप पड़ेगा, तो ये दोड़े क्या, उड़े लगेगा, तब तो कमाल हो जाएगा अरे क्या कमाल हो जाएगा, ये तो फिर भी कुछ-कुछ घोड़े जैसा दिखता है, मैंने तो गदों को भी खोड़ों से तेज उड़ाया है, मेरी किसमत अच्छी है कि आप यहां आगे, वरना इस गदे ने तो इनके सामने मेरी नाकी कटवा दी थी, एक गदा तो आपकी अब तो संभाले ना, समझ गया? आ तो मिम साथ, अब क्या ख्याल आपका मेरे इस कटव के बारे में? लेकिन पहले तो ये... अरे, पहले बहले की बात छोड़िए, एक शरीफ आजमे का शरीफ घोड़ा है ये, बड़ा समझदार है, समार इदे के बात करता है जावस पहादर लेकिन वो पॉपटलाल कहा है? चलो ठूड़ते हैं बैठीए? ने, पैदा ली ठील के ठीके, चलिए आपकी बात का बुरा नहीं मना वरना, विचारा पॉपटलाल बेडा गर को तेरा बादूर के बच्चे साले धोके बाल, देखने में कुछ और भागने में कुछ साला, उल्लू बनाता है खूबसूरे लड़की बैठे तो टुक, टुक, टुक और जब मैं बैठा तो देख लूँगा मैं तेरे को, देख लूँगा मेरी पद्दुआ तुझे अगले जनम में बनाई की पोपड लाल और मैं बनूँगा बहादूर और फिर मैं तेरे को इसी तरह जंगल में लेकर जाऊंगा और तेरी ऐसी हालत करूँगा अए अए बलके इस से भी बुरी हालत करूंगा अरे बहादर मेरी तु ये चड़ी फिर भी बच गई है तेरी तो ये भी नहीं बचेगी अए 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 अरे चुप कुटु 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 ये पोола कुटु चुछ अए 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 ए तो मैं और तु तु और मैं दो पंची दीवाने हम प्रेमी मस्ताने दुनिया से बेगाने मैं और तु तु और मैं दो पंची दीवाने हम प्रेमी मस्ताने दुनिया से बेगाने जलने वाले बला से जले जलने वाले बला से जले जलने वाले बला से जले आजाने मन हम मुहापत करे जलने वाले बला से जले हो गई ऐसी तैसी ऐसे आये समाने हम खिलाये गाने और दुष्मन गाये गाने मेरे दिल रुपा मेरे नस्दीक आप ए मेरे दिल रुबा, मेरे नजदीक आ तेरे लब जूम जूम, मस्ती में जूम लूम मैं हूँ आशक तेरा, कोई कर लेगा क्या दो जवा दिल मिले, कुछ नए घुल खिले कुछ महावबत भी हो, कुछ शरारत भी हो क्यों किसी से डुरे, जो है दिल में करे प्यार की मस्तियों में बहे जल्वे वाले बला से चले उड़ना हमने सिखाया और हमको लगे उड़ाने अरे हम खिलाए गाने और दुष्मन गाए गाने हुस्त तुझको मिला, इश्क मुझको मिला हुस्त तुझको मिला, इश्क मुझको मिला तु है मेरे लिए, मैं हूँ तेरे लिए सबसे मूँ मोड ले, मुझसे दिल जोड ले तेरी बाही मिली, दिल को राही मिली मुझको दुनिया से क्या है वला वास्ता कोई चाहे जले, चाहे आए घर कुम्र भर हम योही खुश रहे कल्ने वाले बना से जले कोपट लाल के धुको ये दुनिया क्या जाने अरे हम खिलाए दाने और दुश्मन गाए गाने मैं और तू तू और मैं हम प्रेमे मस्ताने दुनिया से बेगाने जले वाले बना से कले आजाने मन हम महापत कहरे आजाने मन हम महापत कहरे हम खिलाएं दाने दुश्मन गाने नहीं चड़ूगा हम खिलाएं दाने दुश्मन गाई गाने नहीं चड़ूगा गोरे वडरी वालो शहर से जो नया आतमी आया है जबार निकालो लगता है यह वही है जिसके तुम लोगों को तलाश है वो बही हूँ लो पढ़ लो अपनी मौत का फर्मान आने वाले बली के बकरे के नाम कहर सिंग का फर्मान समाचार यह है के फर्मान पढ़ने के पांच मिनिट के अंदर यह वेली छोड़कर निकल जाओ अगर जान त्यारी है तो बढ़ना तुम्हारे इस जिसम के कम से कम चार सो टुकड़े करके चील कवों को खिला दिये जाएंगे समझदार के लिए शारा काफी है शेश शबकुशल है तुम्हारा कहर सिंग तुम्हारा सर्दार कहर से खामका परिशान हो रहा है मुझे पहले कहा होता तो मैं यह आता ही नहीं पांच मिनट क्या मैं तो दो मिनट में हवेली खाली करके भाग जाओंगा आपी मरना नहीं चाहता मुझे अपनी जान बहुत प्यारी है हुआ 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 है दुआ है दूँआ हुआ है नजट प्प्प्पम आप है हुआ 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 कल किदर है वो डाकू किदर है जिसने पोपेट लाल की ताखत को ललका रहा है है सिर्फ चार है हम दो समझे थे कि कम से कम पच्चिसती ज़रूर होंगे यहां तो सिरफ चार है क्या कि दरसल बात यह है कि जब तक 15-20 मेरे सामने ना हो तो मुझे जोश नहीं आता है खर अब आई गयो तो एक लाट तो खाते जाओ अरे मर रहे हुए को क्या मारना शेर कितना भी भूका क्यों ना हो क्रास नहीं खाता है ना हां समझ के शेर जी देखा शेर जी आपके बस एक लिखने वाली मशीन थी ना थी क्या है तुदर देख एक दो तीन चार पांचे साथ नो दस ग्यारा यह लिजिए अब मेरा काम हो गया मैं चलता हूं अभी नहीं शेर जी सबसे मुश्किल काम तुमेने आपके लिए छोड़ा है क्या इन सब के कपड़े उतारने आपको यह मुझसर नहीं होगा ऐसा काम मैंने पह क्योंकि मुझसे दिखाने जाएगा ना अची ताथ ते रेकी आ गई छीक आ गई हराम चादो वड़ना अभी तुम सब को भूट डालता एक दो तीन चार जार आदमी कहर संग के चार आदमी कहर संग चालीज ड़केट या चारासी खून पगराश तक उसके घंडे पर कोई अगर जान बख्ष दे तो बताओ बताओ जल्दी बताओ बताओ बताता हूँ शंकरा का फर्मान डरपो कहर सिंग के नाम तरपो कहर सिंग अच्छा तेरे भेजे हुए बाल तो कुटो का अंजाम तेरे सामने है अगर तुने अपनी मा का दूद पिया है तो अगली बार खुद आना आउंगा जरूर आउंगा फिर देखता हूँ के हवेली छोड़कर मैं जाता हूँ या दुनिया छोड़कर तू हुआ है वेली में सब कुशल है और हमेशा रहेगा समझ गया शंकरा समझ गया तब समझ गया और अच्छा लगा नस्वारू लोंडे का जवाब अच्छा अब मज़ा आएगा तक्राणे का बहुत मज़ा आएगा प्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप् धजआ पाँ, याँ क कर दीजए कर दोस्थकिन कर फराण प्रसो क्राण और सकात हो कि पनिया है अटर और सकते ये स्ट्ष्ष्ष्ष्भी कि हाल बाल पन्य है श्ष्ष्ष्ष्म हुआ व झाल बाल ौर ौर झाल ज voter ख devil 60 हुआ! हुआ! हुआग! भाइग! पुआग! हुआग! लाइग! अब जये अब चरेबारीजे तवाइब तार्ड़ चुल तकि ओ सब्याइब झाल चांप लाईब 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 सway लाईब लो चांप पर झाल को टुटर अब जाईब च्छर यह बना तकिस किस दुटर पर वह जाईब भर पर बहर बुटर ।व वज़े बहर जबी देट है चुरिरो टूरिसर्ए सर्डा है हाओ और अज ज़ं़ा बढ़े नहा है अरुट झाल, झाल, झाल! झाल? पहादा जड़ पड़ाज? अपचा इंग! ँट! लालाएक बेवकूफ अपने इंटग फंजियों के साथ तुझ आवेली पर हमला करने के लिए किस ने गाता पिताजी मैने सोचा क्या तूने सोचा तूने लेकिन सोचने के पाहले पर यह नहीं सोचा किसका अंजाम क्या हो सकता है तुमारी इन देवकुवियों की वज़े से हमारी सालों की मैनत पर पानी भेड सकता है बापू जो, एक लड़के ने जरा सा क्या उकसा है कि तुम मेरी इजारत के बगर पहुंच गया महा पर अगर हमेली में किसी को भी जरा सी विजबात की भनक मिल गई कि कहर सिंग दिवान हुकम सिंग का लड़का है तो हमारा सालों का बना-बनाया खेल उससे दिल बिगड़ जाएगा गलती हो गई बापू, गलती हो गई मैं अपड़ी मरी हुई मा की कसम खाता हूँ, दोबार ऐसी गलती नहीं होगी रो मत, रो मत बेटा, रो मत लेकिन देख, हमेशा एक बात याद रखना, मुझे पूछे बिना उस हवेली में दोबारा कदम नहीं रखना पराबद, पराबद, बाप किरे उस लौरण्डे की बाद, बेटा, उसको तो मैं देख लूंगा साथ भी मरेगा, और लाथी भी नहीं टूटेगा समझ गया बापू, बिल्कुल समझ गया बापू, अब तो माप करते हैं देख भेन, मैं जो भी कुछ कर रहा हूं, तेरे लिए तो कर रहा हूं, मेरा क्या है? मुझे तो जितनी दुनिया देखनी थी, देख लिए, मेरा तो एक ही सपना है कि तू एक दिन इस हवेली पर राच करे है खयर अब बताओ क्यों समय वह बफादर बुढ़े का क्या हाल नीचे तहकाने में आराम फ़र मारा रहे है पापु हम उसकी सेबागा पूरा ख्याल कर रहें ज़ों पापू, यह क्या कर रहो हो, यह मर जाएगा बुड़ो, मर जाएगा जोड से तो नहीं लगी ना भाई साथ खबरदार जो अपनी गंदी सबान से मुझे भाई का यह क्या कह रहे हैं, याप सगे भाई को मैं भाई नहीं कहूंगा, तो किसे कहूंगा आखिर खून का रिष्टा है और वैसे भी आपको मैं दिवान साब तो कहें नहीं सकता क्योंकि आप ही के आशिरवात से लोग मुझे दिवान साब कहने लगे हैं ना नकली दिवान बनकर तू लोगों को दोखा दे सकता है, मगर भगवान को नहीं एक दिन तुझे अपने कर्मों का फल भुगतना ही पड़ेगा तो उसमें क्या है भाई साथ, वो तो सबको भुगतना पड़ता जैसे कि आप भुगतने, अगर आपने हमारी बात मान ली होती भाई साथ तो नहीं आपके टांगे जाते और नहीं आजा कोई दिन देखना पड़ता मुझे अपने टांगों के जाने का कोई दुख नहीं है अफसर तो सिर्फ इस बात का है कि मैं मर क्यों नहीं गया तुम्हारी जैसे मनहुत सुलते देखने के लिए मैं आज तक जिन्दा क्यों हूँ जिन्दा रखा है भाई साथ, इसलिए जिन्दा है अंबल आपको कैसे मार सकते हैं लगता है आप भूल गया है लेकिन मैं, मैं नहीं भूला हूँ और भूलूंगा भी नहीं मुझे अच्छी तरह याद है वो दिन सीमा के शादी और इस नालाएक के साथ ये बात करने के तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई हिम्मत हुई कहां भाई साथ, हिम्मत पैदा की है क्योंकि आजकल फिर्सेजे में खाली हो गई है और मैंने इसी कौन सी गलत बात कह दी आखिर रानी जी को पी सीमा की शादी किसी ने किसी के साथ तो करनी है और शादी के लिए ज़रूरी होता है एक लड़का जो आपके आशिरवात से अपने घर में ही है और बाइस आपका हैसी अगर मेरा बेटा है तो आपका बती जाभी तो है और उसके इस बविशे के बारे में हम नहीं सोचेंगे तो फिर कौन सोचेगा बंकर रहे बख्वास अगर तु मेरा छोटा बाई नहीं होता तो मैं तुझे अपी इसी वक्त यहां से थक्के मार कर बाहर निकाल देता तो निकाल सकते हैं आपका हक है आप बड़े भाई जो है लेकिन एक बाद धरा ठंडे दिमाग से सोचेंगे आप तो अच्छी तरह जानते हैं कि सीमा की शादी जिससे भी होगी वो सारी जायदात का मालिक होगा और सारी जायदात का मतलब होता है करोड़ों और करोड़ बहुत होते हैं भाई सार अपने तो देखे भी होंगे गिने भी होंगे लेकिन अपने अपने होते हैं मिल जुल के बात लेंगे, चुपका, गुस्सा लेंगे, पहले मोरी पुरी बात तो सुन लीजिए, आपने जिंदीगी बर किया क्या, नौकरी, याने की घुलामी, क्या मिला क्या आप, क्या कमाया क्या आप, तेरी तरह नमक हराम नहीं हूं मैं, इस्रत कमाईए है मैंने, नौकर नहीं रिष्टदार हो जाईए, किसे तोर भी बढ़ जाएगी, हाँ, काका बाबु ठीक कहता है, जे भुटा, हट्टा, कट्टा, नौजवान, लाखो में एक, उपर से आपका भतिजा, अरे भई, मुझ में भला बुराई क्या है, कोई बुराई नहीं है, सिवा इ कि घर की बात घर में रहेगी, उनको तो नहीं मालूम ना, उनको नहीं मालूम लेकिन मुझे तो मालूम है, और मेरे जीते जी ऐसा हर्गिस नहीं हो सकता, तुम दोनों अपनी मनुस सुरते लेकर यहां से फॉरण चले जाओ, वरना मुझे वही करना पड़ेगा, जो मैं न सबसे बड़ा रुपईया, इसको भाई, पतीजा, कुछ नहीं दिखाई दे रहा, लेकिन लगता इसकी नजर भी जायदाद पर है, और सारी जायदाद अकेले ही हडब कर जाना चाहता है, और थपड, वो थपड मुझे आज भी याद है, और हमेशा याद रहेगा, और उस कुछ थपड का जवाब देने के लिए मैंने तुझे आज तक जिन्दा रखा है, और उसका जवाब होगा, कहर सिंग के सार्थ सीमा की शादी ऐसे क्या देख रही हूँ? टेख नहीं रही हूँ, कुछ सोच रही हूँ क्या सोच रही हूँ? यह सोच रही हूँ कि माने जो तुम्हारे बारे में कहा था, वो सची था ऐसी कौनसी बात कह दी रहानी माने? जो बात कही थी, वो तो मैने रात को यह देख ली अच्छे यह तो बताईए, यह गोली-बोली चलाना कहां से सीखा बस ऐसे ही तो बस ऐसे ही मुझे भी सिखा दो तुम क्या करोगी चिकर? तुम्हारा साथ दोंगी और क्या ताकि अगली बार जब डाक लोग अपनी पॉज लेकर आए अजया बस तामक्सिका पॉजए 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 आपचल पॉजए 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 बच्चाव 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 ourd हरो यह वहार यहार यहार खेला पना हो अरे जर आया ओॉड़ा। डार गौड़ा खूब ऑूच्ब हूद खूण खूड़ा खूद भू़avour झाल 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 झाल! झाल, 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 झाल! झाल, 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 झा तुम्हे इस्वक्ट यान आना चीजे तब सीमा अपने कमरे में वापिस जाओ सुना नहीं तुमने मेरा आना इतना बुरा लगा तो फिर मुझे बचाया तक हम अब जाने ने पर मुझे तुमने मुझे नया जीवन दिया है और अब इस जीवन पर एधिकार भी तुम्हारा ही है आज मैं फैसला करके आई हूँ कि मैं शादी तुम से शादी? नहीं ये कभी नहीं हो सकता क्यों नहीं हो सकता? आखर मुझे में कमी क्या है? कमी तुम में नहीं मुझ में असीमा मैं मैं तुम्हारे काबिल नहीं हूँ तुम तो यह भी नहीं जानती कि मैं कौन हूँ कहां से आया मैं जाना भी नहीं चाहती तुम समझनी की कोशिच तो करो मेरी गुजरी जिंदगी में कई दाग है तुम्हारी इन बातों से तुरह नहीं बदल जाएगा जब तुम मेरी असलिये जानोंगी तो तुम्हारा फैसला भी बदल जाएगा मैं चाहता था कि मेरा राज राजी रहे अगर अब तुमने मुझे मजबूर कर दिया है तो सुना, मेरा भी एक घर था राधा जी ये थाली लेजा और एगलास पानी लेजा लीजिए लो मा डवाई फीलो अरे मा अब दवाई की कोई सुरूरत नहीं मा इसी ख़बर लाया हूँ कि सुनते ही बीमारिया भाग जाएंगी पहले मुख़ोलो लड्डु खा बाद में बताऊंगा न यहले तू भी खा वरना बाद सुनते ही तू भाग जाएगी और यह बचार लड् तु बस जाकर गाउं को शादी का नियोता देया, बाकी सब मैं देख लूँगा, हाँ, हाँ, सारे गाउं को नियोता दे दूगी, लेकिन सबसे पहले अंजु के हाथ से शंकर जी की मंदिर में प्रसाद चड़वा होंगी, मैंने मननत मानी थी, ठीक है मा, कल सुबा तुम अं जो मांगे कि उसके लिए लाकर दूँगा, चरा उसे भी पूछ लो, क्या, अंजु, अंजु, अब छुपने और शर्माने से काम नहीं चलेगा, सबसे पहले तू अपने इस भाई को हुकम दे, कि तुझे क्या क्या चाहिए, इस खुशी के मौके पर तु चांद और सितार अपनी अंजु को अपने हाथों से सजाओंगा, तुझे सजाओंगा तुझे बहना ओ, बहना, ओ, मेरी चारी बहना, तुझे को पहना, ओ, चांद तारों का गेना बहना ओ बहना ओ मेरी चारी बहना तुझको पहना ओ चांगतारों का गहना बहना ओ बहना ओ मेरी चारी बहना भाईया ओ भाईया ओ भारी तेरी बहना तेरा प्यार मांगू ना तो कुई गहना भाईया, भाईया, भारी तीरी बेहना, तीरा प्यार मांगू ना पाख कोई बेहना भाईया, भाईया, मेरे प्यारी बेहना भाईया, मेरे बेहना ठीका वो दूंगा मा अहाउच दिए चिका वो दूंगा मासे पे जो सूरज साचम थे, सूरज साचम थे जंदा के हाले जेते बाली तेरी दम थे देखेंगे दुनिया वाले हो के हैरान से शादी रचाऊंगा मैं तेरी इस शान से अंगना में तेरे हो सुख के देरे दुख चाहे मुझे को पड़े जिसना सेहना भाईया ओ भाईया ओ हारी तेरी बेलेना तेरा प्यार मांगो ना भाद कोई देहना बहना ओ बहना ओ मेरी प्यारी बहना जिसका मिला ऐसा राजा जबाई उसमें तो दालत जैथे दुनिया की पाई भाईया का हाथ जब बहना के तर हो भाईया का हाथ जब बहना के तर हो बहना को फिर क्यूं जमानी का जय हो तु मेरे पीरण है मेरा जीगरा तुझको कसम है योई हसके रहना बहना ओ बहना ओ मेरी प्यारे बहना तुझको बहना ऑ उ चांधतारों का गहना बहया ओ भाईया ओ गारी तेरी बहना तेरा प्यार मांगू और ना मांगू कोई कहना बहना ओ बहना, ओ मेरी प्यारी बहना भाईया ओ भाईया, मेरी प्यारी बहना ओ मेरी प्यारी बहना प्रशाद और पुजा के लिए फूल और इसमें तुम दोनों के ले खाना अच्छा अब ज्यादा दिर मत करो अंधेरा होने से पहले आशिरवाद लेकर घर वापस आजाना हाँ अच्छा मा चल गाला जाब अच्छा मा चल गाला जाब कर दो कर दो ऑप अजर कर दो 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 कि यह विचार बहुत भुखे लगते हैं जी तु जाके बादूर को बांदे अच्छा जी केक्ष बहुत अ Beimी कहता दो आञे कि सार के ए попроб ़ग कि अ स्था कि ए нет कार व लो प्कि खानगल बध्पर्णनी TensorFlow प्ररिणसे अ जाह से मुझा के पोग याह सAfter कर दो प्राहूम ve कि डवात you. Aaaaah! Pek yaकर! चर्णो मोषे! ऱइसे रिर्णो, जढ़ते हीyooom! Kaaal!! KaaalSí!!! Kaaal responsible by this! KaaALILTo nLitS Kaaal negative sign Kaaal streaming Kaaal ITONiaa! Daaaallallantsag! Kapan ist er may'll!! Kapan ibmi nummer Ace த! Gordon lataa... Gordonледорy! probably look aku! Love You ! Kapan ibmi nummer propose bak... ucker ze etler!!! झालाओक। झालाओक। पालाओक्ष। याईट जान में जा सकते है, शाफ इंसाने किनाते कुछ तो सोची शाफ चीक, वीचे बच्छा चो चरो पाभूजी, आपकी बहुत-बहुत महरबानी ये तो मेरा फर्ज था, चो जल्दी ले जाए ये देखो, माँ अजू के माते का ठीका, कले का हार, कानों की बालिया और हाथों के कंगन सब ले आए हूँ. अच्छे है न? अच्छे है बहुत अच्छे माँ भी तुने देखा ही क्या है वै तो अपनी अजू के लिए सारा बाजाल खरीद लाया हूँ यह देखो, यह देखो साड़िया और यह देखो सब से उपर शादी का लाल जोडा अपनी अंजू से पहन के जब दुलन बनेगी न तो चांद की शर्मा जाएगा तो ठीक कहता है आज मेरा जनम सफ़र हो गया टेकिन बेटे, अभी तक मंदिर से वाफिस नहीं आए उसे आजाना चाहिए था ना आती होगी मा यह लो, आ गए आती होगी मेरा जाम कार जाएगा कि लुड़ और कपिर खब खब जुड़ थाला कि अ अ कि अ अच्छ भाद च्ट माई यह जड़ इप खब लुड़ फेव बार से छ्ट कि इडियों नहीं हुआर श्रद नहीं पुरियों कि अ पुरियों मालव रुरियों प्लर रुरियों मैंने तो सुना था कि तू हर समय हर जगा मौज़ुद होता है अगवर् कि नीए के साज मेक्षा का फिर्ट हे लिए केसा अशिवाद दिया हुआ ठेसाश वाद गिंवाद है जवाब दे आरे तू क्या जवाब देगा लेकर नहीं बात सुन ले तो चुप है मगर तेरा शंकरा कभी चुप नहीं बैठेगा चिन कमीनोंने मेरी बहन को मुझसे चीना है मैं उने कभी जिन्दा नहीं छोड़ूगा उनकी लाशे तेरे कभ़ों मिलाकर ढाल दूगा वो दुनिया के किसी भी कौन में जाकर चुप जाए मगर वो मुझसे नहीं बच सकते नहीं बात सकते तेरी बहन को तो तू बचा नहीं सका लेकिन कम से कब मुझे इतना दुबता दे कि मैं इसे लेकर अपनी मा के पास कैसे जाओ कैसे जाओ अजू बेटी अजू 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 ठीका वो दूँगा ठीका वो दूँगा मा ते पेजो सुरज सा चम के चंदा के हाले जैसी बाली तेरी दम के देखेंगे दुनिया वाले होकर हैरान से शादी रचाओंगा मैं तेरी इस शान से अंगना में तेरे हो सुख के देरे दुख चाहे मुझे को पड़े जितना सेना बहना ओ बहना ओ मेरे प्यारी बहना तुझे को बहना चांदतारों का गहना भाईया भाईया हो बारी तेरी बहना तेरा प्यार मांगो ना मांगो कोई गेहना तेरा प्यार मांगो ना मांग कोई गेहना अ हुआ यह ज़कर भाईया यह जील के किनारे बेहोश पड़ी थी बगर अब ठीक है राथा, राथा, ये सब कैसे हुआ? बाबजी, वो चार आदमी थे कि बाज़ा एं ऑन कोटी। मुंऔजी, अजय कोटी थे वो नादमी थे कि बच्चा किपने हुआ। और दो समय में भाज़ाएा नादमी कोटी। ये जादमी कोटी थे जादमी थे तौटी। बादमी कोटी। अजया दोस् देग एंधा हुआ। हाँ इक व्सकारे दोड़ कर दोड़ कर दोड़ कर दोड़ कर दोड़ किया इवा परियां तो एसी छिए इजए शुर तो उससे क्या कहा था? इन तीन कुतों को तो मैं तेरे पास ले आया हूं लेकिन मेरी कसम अभी पूरी नहीं हुई पदले की आग अभी तक बुझी नहीं है जब तक मैं वो चौथी लाश तेरे कदमों में लाकर नहीं डाल देता तब तक मेरी बेहन की आत्मा को चांती महीं मिलेगी और उस दिन से मुझे अपने आखरी दुश्मन की तलाश है जब तक उसे मौत की नीम नहीं सुला देता मेरा बदला पुरा नहीं होगा इसलिए मैंने तुमसे कहा था कि मैं तुम्हारे काबिल नहीं हूं मेरा दास्ता अलग है मेरी बंजिल अलग है मेरा ख्याल अपने दिल से निकाल दो सीमा मेरे दिल में तुम्हारा ख्याल नहीं तुम हो पहले मैं तुम्हें सिर्फ प्यार करती थी लेकिन तुम्हारी कहानी सुनने के बाद मेरी नज़ में तुम्हारी इज़त और भी बढ़ गए है आज से ये लडाई तुम्हारी अकेले की नहीं मैं भी तुम्हारे साथ हूँ नहीं, ये नहीं हो सकता मैं खोनी हो, मुझरिम हो पुलीस को मेरी तलाश है मेरा जो अंजाम होनाय होगा लेकिन में तुम्हारे सिंदगी बरबाद नहीं होने दोगा तुम्हारी दी हुई जिंदगी अब हैं तुम्हारे साथ ही गुजारूंगी वो आबाद हो ये बरबाद मुझे कोई अफसोस नहीं होगा चलो मेरे साथ कहाँ? मा के पास, आशरवाद लेने इस वाद? ने, ने, इतनी राद गे रानी मा के बास जाना ठीक नहीं होगा सुबह बात करनेंगी अब तो मैसा करो, जा कर सोजाओ ठीक है? ओके सीमा सीमा कल रात मेरे बारे में सब कुछ जान लेने के बाद भी तुम्हें अपना पैसला नहीं बदला मैं नहीं चाहता कि मेरी वज़े से तुम्हारी सिंदकी बरबात हो इसलिए चाह रहा हूँ उसके तुम आफ कर देना शंकरा चाहँ नो जाड़े, नो जा अपना बना कि, सबना दिखा कि अपना बना कि, सबना दिखा कि दिल में समा के यूचर दिया ना जारे ना जा ना जा अपना बना के सपना दिछा के दिल में समा के यूचर दिया दिल समा के यूचर दिल में समा के यूचर दिल में समीत हर मोड हर दगड से तुछ को सदाए दी है मुछ को हवा के कैसी तूने सदाए दी है तेरे बेरे जीवन चलती हुने चिचारे अपना बना के सपना दिखा के दिल में समा के यू चल दिया कर दो 1 कर दो कर दो अश्को का वास्ता है, ओ मेरे प्यार आजा अश्को का वास्ता है, ओ मेरे प्यार आजा बेचेन के लिवाने, लेकर करार आजा बेवापा ना बुझा, दिल का मेरे दियारे अपना अठा के, सपना दिखा के दिल में समा के, क्यों चल दिया ना जाँ झाँ कर दोलब। झाल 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 सेमा, तुछी मान सीमा, तुछी के, वो कहा हैTO socied कहा है वो, बोलती क्योण नहीं मा, चले to नहीं गए जब दो जुप क्योँ है, तूले बेटी कहीं वो चले नहीं, मा वो यहीं पिर मेरे पास क्यो नहीं है, मेरे सामै क्यो नहीं है तुरे बुलाओ मा मा, मा उन्हें बुलाओ, अच्छा, बुलाती हूँ मुझे पूरा बिश्वास था, तो मुझे छोड़कर कभी नहीं जा सकते मुझे अपसे प्यार पर भरोसा है, देवी मा के आशरवाद पर भरोसा है मुझे बचन दो, तो मुझे छोड़कर कभी नहीं जाओगे, कभी नहीं जाओगे मैं, मैं तुम्हारे बिना जिन्दा नहीं रह सकती जिन्दा नहीं रह सकती जानी मा आप और इस वक्त पुझारी जी, आज मैं बड़ी दोविधा में हूँ मैं आपके मन की हालत को समझता हूँ आज दिन में जो कुछ हुआ उसी के कारण आप परिशान है हाँ, आपने ठीक ही समझा अब आप ही बताईए, मैं क्या करूँ करने वाले हम और आप तौन होते हैं करने वाली तो यह मा है जिसके इच्छा के आगे किसी का बस नहीं चलता और फिर शंकरा तो नेक लड़का है वो तो ठीक है, पुझारी जी मैं अभी जानती हूं कि वो नेक है लेकिन ऐसी और भी बहुत सी बाते हैं जिने आप नहीं जानते लेकिन ये तो सब जानती है इससे कुछ नहीं चुपा है इसलिए जो कुछ भी हुआ उसे सुमा का आशिरवात समझकर स्विकार नहीं उचित है आप है वकील सहब मिस्टर लीला राम चंदानी सीमा की पिता जी तमाम जमीन और जाइदात की वसीयत इनके पास लिखकर छोड़ गए थी क्योंकि आप सब इस परिवार का एक हिस्सा हैं इसलिए हम जरूरी समझते हैं कि वसीयत में लिखी हुई बाते आप सब भी जान ले वकील साथ इसमें दो खास बाते हैं पहली बात ये कि इस वसीयत के मताबिक सीमा के बालिक होने पर यानि उसके अठारा साल के पूरे हो जाने पर इस सारी जमीन जाइदात की मालिक वो होगी और दूसरी बात ये कि ये जाइदात सीमा को उसकी शादी हो जाने के बाद ही मिलेगी थैंक यू वकील साहब जैसे कि आप सब जानते हैं आज से चार दिन बाद सीमा का अठारवा जन दिन है जबके सीमा बालिग हो रही है शंकर से सीमा की शादी का फैसला तो वह हमने पहले आपको सुनाई दिया था अब हमने दिन भी तेकर लिया है सीमा का अठारवा जन दिन मुंशी जी आप शादी के तैयारिया शुरू कर दिजे जाना ना लेल मिला के मिला के मेरी अखियों से निंदियों चुरा के चुरा के तुम है मेरी पर्सम, मेरी पर्सम जाना लेल मिला के मेरी अखियों से निंदियों चुरा के तुम ही मेरी पर्सम, मेरी पर्सम कैसे जाओंगा दा मन छुडा के जी न पाओंगा तुझे को भुला के मैं न तोड़ूंगा बंदन वफा के रखूंगा जग से चुपा के चुपा के तुझे रिल में मैं अपने चुरा के मुझे तेरी पर्सम, तेरी पर्सम तुम ही मेरी पर्सम, मेरी पर्सम केसा बंदन है अपना तुम्हारा केसा बंदन है अपना तुम्हारा आखे मेरी है सबना तुम्हारा सारी दुनिया से बंदन चुडा के चले आंगे छुपके चुपा के चुपा के जरारे को तपास बुला के तुम्हे मेरी पर्सम मेरी पर्सम मुझे तेरी पर्सम तेरी पर्सम करने तेरी तेरी पर्सम मेरी पर्सम मैं बस यही एक शपना बनू मैं देर संसं जीओ मैं मरू मैं तुम्ते ना सब्र में जिया के जिया के रहूं दिल में मैं अपने पिया के पिया के तुम्हे मेरे पसम मेरे पसम वहां मैं रख लू समा के समा के तुझे रखूंगा जग से छुपा के तुझे रिल में मैं अपने चुदा के मुझे तेरी पसम तेरी पसम जारारा ले मिला के मेरे अख्यों से निंदिया चुदा के चुदा के तुम्हे मेरे पसम मेरे पसम मुझे तेरी पसम तेरी पसम अरे यहां काली आई तु मुझे नास्तिक हो क्या ने ने अगवान पर मेरा पूरा विश्वास है तो फिर ये भी विश्वास कर लो कि इस पवित्र स्थान पर आने वाला कोई भी खाली हाथ नहीं लोटता ओर फोलेनात हरीं की मनो कामना पूरी करते हैं तुम्हारी भी कुइ मनो कामना है क्या भाष बिल्कुल गालत ये पूलिस कााम मि कैसे हो सकता है इसके पास पिस-साल नहीं हिः trans At अब बोल कौन है तू बताता हूं बताता हूं पहले थोड़ा पानी तो पीलूँ एपानी यह पानी है मेरा नाम है पोपट लाल स्पटे हाल जिंदकी से तंग आकर मरने की कोशिश कर रहा था डाकूजी क्या का तुम्हे दो डाकूजी डाकूजी एक बार फिर से को पहली बार नसवारों जिन्दकी में पहली बार किसीने हमें जी कहा है पपी अब बोल, क्या कोशिश कर रहा था? जीवन से तंग आकर मरने के कोशिद कर रहा था, दाको जी. सब कुछ करकर देख लिया, लेकिन किसमें साधी नहीं देती है. दाको जी, सबसे पहले पानी में डूब कर मरने की कोशिश की. लेकिन पानी इतना ठंडा था, कि मनने से ज़्यादा जम जाने का डरता. इसलिए हिम्द नहीं हुए दाको जी, उसके बाद रेल के नीचे कटने की कोशिश की. तो फिर क्या हुआ? आच घंटे रेल गाड़ी का इंतजार करते करते नीम दा गई. लेकिन रेल गाड़ी नहीं आए. फिर सोचा, पहाड़ी से कूट कर जान दे दू. लेकिन दाको जी, इन पहाड़ों का भी क्या बारोजा? कि हाथ पर टूट कर रह जाए और नहीं मरा, तो क्या होगा? अब यह सोच ही रहा था, दाको जी, कि आपके करम चारी उठा कर मुझे आपके पास ले आए. मेरी तो किस्मत कुल गई, मेरी तो किस्मत कुल गई. दाको जी, आपका बहुत नाम सुना है. सुना है कि आपकी गोली से आज सक कोई नहीं बचा. कोई नहीं बचा. वो कौन सी कहत हैji- जिसमें लंबे- लंबे हाथ होते है ज्यानी से ज्यानी मिले करकर लंबे- कलतु.. बिलकुल गलतु। पागल से पागल मिले करकर लंबे हा लस्वारू मैं तो समझता था कि दुनिया में सबसे बड़ा पागल मैई हूं। लेकिन ये सुसरा तो अपना भी बाप निकला साला दाको जी, क्यों कीमती वक्त बरबाद कर रहे हैं? इससे बाता तो बातां भी हो सकती हैं, ये तो आपके घर का आत्मी है अरे पहले बारवालों को तो निप्टाईएं अब देरी किस बात की है? मार ये ने मुझे कॉली मार देंगे, मार देंगे, तुझे जरूर मार देंगे लेकिन एक बात तो हम पूछना भूली गए तु मरना क्यों चाहता है? छोड़िये डाको जी, बड़ी ट्रैजेडी है लंबी स्टोरी है, लव स्टोरी, प्रेम कहानी, ट्राइंगल क्या-क्या? त्रिकॉन, हीरो, हिरोईन, एंड विलन अब है हिंदी में बॉल, हिंदी में बॉल तो ये एक लड़का है, हीरो, यानि के मैं है तू ये एक लड़की है लड़की? ये लड़की चली, ये लड़का चला, दोनों एक जगा आकर मिले लड़के ने लड़की को देखा, लड़की ने लड़के को देखा, आंखे चार हुई दोनों को एक दूसरे के साथ प्यार हो गया, प्यार यानि के लव हाँ, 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 दोनों ने गाने गाए जीने मरने की कसमे काई सुक दुख के सपने देखे लेकर खुद्रत को कुछ और ही मनजूर था क्या मिलन के ऐसे मदुर शनों में आचानक एक तीसरा आदमी इन दोनों के बीट में खुज गया बिलन यानि के गुंडा गुंडा यानि के बैक टाकुची नाइन वो तो तुम्हारा भी पाप था उसने इन दोनों को हलक हलक कर दिया लड़का मिलने के लिए तड़ा पूटा लेकिन लड़की के माँ बाप ने भी गुंडे का साथ दिया इन दोनों के बीच में लंबी ने 한속 हमें जाने है की सुटे ुटे दिवार से साथ टक्रा टक्रा कर लड़कीके कपड़ें तार्सार हो गए अब हमी बताए अब ऊधैक उस चैप मन्रेगे अलबा मेरे बास कोई राता बचा ए ईक रास्ता बचा है हां, कौन सा रासता, डाकु जी ? यह रासता justice मेरे तैखानय चयों साहं जीने वाला जीने सकता और मरने वाला मरनेही सकता ए, ले जाना इसको चलो डाकु जी, मेरे बात ओ से नहीं है। डाकु जी, हां शत्यान रासो तेरा अरे तुझे कीडे पड़े वो भी लंबे लंबे डाकुजी डाकुजी कहते कहते मेरा मुँ ठक्केया कहानी सुनाते सुनाते मेरी सास उगड़ गई मगर साला तूनी सुतरा डाकुगा डाकुई रहा हराम ए दिवान जी आप और यहाँ यहाँ पर क्या कर रहे हो और यह हुलिया क्या बना रखा है मैं दिवान जी नहीं हूं बेटा तुम कौन हो है अब हम कौन हो गया ओपड़ लाल कौन हो गया ओपड़ लाल को नहीं पहचानते जगा बदलने से याद आ जाती रही मैं सचमुट दिवान जी नहीं हूं बेटा दिवान जी नहीं हूं तो कोना बताता हूं कौन है अरे बपो थेक है थेक है तु समझ गया ना? मैं सब समझ किया बपो आप शिंता ना करो अपना ध्यान रखना है हां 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 मैं चलो खायर रखना हां जा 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 चलो देखते हैं खायर जा बाइँ खायर याँ जाँ तु समय वाँ तु समय थाँ भाँ जाँ ए्वाँ मक्बूल लए खिरू भाई अ अ अ अ बॉप अ हे भाई आय तो होन दे भाई बॉफ धो लुफ वो लुफ म में लुफ अ वो लुफ गान है! मगबॉल जी साब कौन था हूँ आदमी? साब मैं आपको पहले ही कह चो आँ कि मुझे नहीं मालूम और आप फिर भी कौन था हूँ आदमी? साब मुझे नहीं मालूम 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 क.. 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 कहर सिंग था अरे मकबूल? क्या हुआ इसे? अवेली के किसी आदमी ने इसे गोली मारती अवेली के? लेकिन किसे है? उसी ने जिसे थोड़ी देर पहले कहर सिंग मिलने आया था कहर सिंग? वो दाकू? ये क्या क्या है उदू? मैं ठीकी कह रहा हूँ, रानिमा? कोई ना कोई तो जरूर है इस हवेली में जिसका कहर सिंग के साथ संबंध है काश मुझे उसका नाम बता देता मकबूल, काश तो मुझे उस आदमी का नाम भी बता देता शंकर, ये सब क्या हो रहा है? मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा है मकबूल की मौत का मुझे बहुत अथसूस है लेकिन मरने से पहले हूँ, मुझे बहुत बड़ा ऐसान करके है ऐसान? आसिमा उसने मुझे उस शैतान का नाम बता गिया, जिसकी मुझे कबसे तलाश थी कौन है वो? कहर से जो तुम्हारा दुश्मन है, और मेरा भी अच्छा हुआ तुम्हारे प्यार ने मुझे हैं रोक लिया, नहीं तो आज भी भठकता रहता अब तो शादी की तैयारिया भी शुरू हो चुकी है, सारा खेल भी करता नजर आ रहा है जी, अब क्या होगा भई होगा मुझे जी जो पहले एक बार हो चुका है मैं नहीं चाहता था कि खोन खराबा हो लिकनी ये कमबक बुढ़िया साली ऐसे नहीं मानने वाली है मुझे जी, कहर सिंग को खबर विजवादों की वो तैयार रहे मैं शादी के मंड़ब को समशान बना दूगा मैं राक कर दूगा उन लोगों को जो मेरे रास्ते में आएंगे मेरे जीते जी सीमा की शादी कहर सिंग से होगी और सिर्फ कहर सिंग से ही होगी दिवान जी वही होगा जो आप चाते हैं क्योंकि अब सब चक्कर समझ में आ गया है जो खबर लाया हूँ जिसे पढ़कर आप भी चक्कर खा जाएंगे देखे अब आएगा उत पहाड के नीचे जी मैं इंस्पेक्टर खान हूँ माफ कीजिगा मुझे यहां इस तरह आना पड़ा लेकिन डूटी इस डूटी यह रहा शंकरा की गिरफतारी का वारंट शंकर साथ के लिए वारंट आपको के गलत फिमी हो इंस्पेक्टर यह तो बड़े भले आदमी है और इनका वारंट यह कैसे हो सकता है मुझे जी और कुछ बोलने की जरूरत नहीं है इंस्पेक्टर चलिए इंस्पेक्टर खान आपके साथ इंस्पेक्टर चंदरकान नहीं आए चंदरकान हाँ दरसल बात यह है के चंदरकान जी एक केस के सिलसले में दो तीन दिन के लिए बाहर गए शंकर हुआ जर टकुआ जर आए आए जर हाहा हाहा हाह हुआ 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 ! इदर उदर क्या देख रहा है? इदर भी वही है और उदर भी वही है अच्छा, तो तु है हवेली का नया चौकीदा टक्कर लेने निकला था वो भी क्या है रसिंग से इस सोच में पड़ गया तु तु क्या समझता था कि कैर सिंग की याथ असे बजच जाएगा? वगर नहीं, जैसे बजेगा? आज तक कोई नहीं बजांगा कैर सिंग जिसे चाहे, जहाँ चाहे, जप चाहे, जैसे चाहे मार सकता है यफिन नहीं आरा ना, कोई बात है, मरने के बाद आ जाएगा कसम बंदू की, अब तो गोली चलाने ही पड़ेगी अब्सक उखएएएएएएएएएएएघृ Rangers स्थरिय कर अभी प स्थरिक और दया कि बंदू युझ हाँएएएए firewall फैसis धनते है neglected किभल कर दो किभल व फचल लगार दो जो उहार जो एार जो पगड़ MR G TIM अार झार घंप इस अढ़ उगार उन्होंत̵ कर दोड़ा कर दो दो पॉड़ा कर दो कर दो फिर दो ठाई दो जटमालाई कायर की अलाज, सामने या, दुनिया की कोई ताकत तुझे मेरे हाथों से नहीं बचा सकती, आज तुझे ऐसी मौत मारूंगा, जिसे देखकर शैतान भी काप उठेगा, सामने आप, आगया, आगया, इतना चिला मत, थोली भरने में थोड़ी सी देर क्या हो गई, के तु समझा के कायर सिंग मौत से डर गया, मकर नहीं, कायर सिंग मरने के लिए नहीं, मारने के लिए पैदा हुआ, मारोचर, मैं देकर व्या, भी का के लिए पैदा ते नहीं पैदा झाल सर जिए के बितना है, मारोचर, किला है, देखकर रठेदान bliss, विए झालावा खेव जाल समयी में, व makes. कि अज़िए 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 और याद कर वो दिन जब तुने अपने तीन साथियों के साथ एक मासूम लड़की की इस्सत रूटी थी और उसे मार दिया था मैं उसी मासूम का भाई हूँ उसी दिन से मुझे तेरी तलाश थी आज तु मेरे हाथ से नहीं बच सकता बच गया बच गया मैं जिन्दिकी में पहली बार तु किसी काम आया रहे असवारू वो कहावत कौन सी है जिसमें एक सिक्का होता है वोई सदार खोटा सिक्का किसी ना किसी इनकाम आता है गलत बिलकुल गलत सिक्का नहीं आत्मी खोटा होता है जैसे कि यह बहुत मारा साले ने है मुझे मारने आया था और खुद अपनी मौत बन गया साला असवारू तेरा निकाल पर असवार इसका फैसला कर देते हैं बहुत फ़ड़ पड़ावा यह लो सदार नहीं खीक आ गई तो थेक बढ़ना कसम बंदुग के ढाग FLU हाँ तो थेक बढ़ना कसम बंब्दूग के ठीक आ गई ने स्वारू यह तो सला बड़ा किस्मत बाला है अब तो हम इसे नहीं मार सकते हमारे असु लोगे खिलाप है नस्वारू वो कहावत कौन सी है जिसमें प्रान और वचन आते जाते हैं अहाँ बही जर्दाँ प्रान जाए पर वचन ना जाए गलत बिरकुल गलत वचन भी नहीं जाएगा प्रान भी जाएगा लेकिन फिर कभी पंद करो साल एक उत्य खाने में चलब नस्वारू लगता है इसकी किसमत में हमारा प्या देखना लिखा है प्राइ देवान जी, आप खा गए ना त्म भी धोगा क्या मतलब चकरी चकरा है, गोल्माल है ये दीवान जी है और नई भी है नई भी है, फिर भी दीवान जी है नई समझे, मैं समझाता हूँ नस्वारू हमने सोचा औरे अभी तो हमने तुझे कुछ बताया हैं नहीं और तू कह रहा है कि बहुत अच्छा सोचा वहीं अच्छा है तो अच्छा हिसाँ होगा इसलिए नास्वारु इसलिए तो मैं तुछ से वाँत प्यार करता है तुझसे एक राए लेनी है हुकम करो सर्दार नस्वारू तू तो जानता है हमारी शादी की तारीख नजदीक आ रहे हैं बदाई हो सर्दार बदाई वो तो ठीक है पर एक बात बता नस्वारू हम इन कपड़ों में शादी करते हुए अच्छी लगेंगे नहीं नहीं ना इसलिए हमने सोचा है कि हम यह भारी भारी कपड़े यह बंदूप टकैती कतल सब छोड़ देंगे और हम यह लंबे लंबे जूओं वाले बाल भी गटवा देंगे तुने पिताजी को देखा है जी कितने अच्छे कपड़े पहनते हैं हम भी शादी के बाद अच्छे कपड़े पहनेंगे धले आदमी की तरह क्या अ बोलते हैं जेंटल कि तरह हैं देंति अजेंटुल हैं कि तरह रहें हम सब छोड़ देंगे नस वारू सब कैस MRी बाध की चिंता हमें बहुत क्हारत कि दिशा रह रहे है हम सब कुछ छोड़ सकते हैं सब कुछ लेकिन नस्वारू यह जो तेरी नस्वार है न यह हमसे नहीं छुटेगी बुरी आदत लगा दिया है तुने तेरी नस्वार देखते ही हमारा खुण खौलने लगता है लेकिन बहुत सोच विचार के बार हमने इसको भी छोड़ने का दूड़ने दिया है असवारू वो कहावत क्या है जिसमें बासुरी बचती है ना रहेगा बास उना बजेरी बासुरी गलत बिर्कुल गलत ना रहेगा नस्वारू ना रहेगी नस्वारू जो आनी-जानी है रे एक दिन तो सब मतना है सर्दार रहा है तैंजर रहा कि कुछ together कुछ तेऊ सेवे के मोगष जिसमें वी होताती मुझे थे स कहात है कम- दिसमे सब कुछ अज़ होता है अपनी पारे तो सब कुछ मों कियाा है लेकिन बूछे याद कम बैसव का गारां सिधी अच्थचे से थे थे अब लख धिविया यह और खड़ा हो जब वहां अगलप तो ठीक, परना कसम बंडूक की नहीं, नहीं आएगी, नहीं हाते हैं यह नस्वार नकलिये हैं थोने देर, मगर गोली तो असली है आ गई तो ठीक, परना कसम बंदू के ए मंगलू, जी सरदार अच्छा सा गड़्धा खोद के दफन कर देना साले को दिविया के साथ बड़ी कावते सुनाता था, में डग कहीं का हाँ तो यह शर यहाँ है अप्रप्राइब आप अब कर content अबंवान कबछormal कर दो बेल मुला हाद कि ब का दुए खिए भीक देजे हैं? जोड़, भूल जोड़, बताई हो, बताई हो, बने का शादी को पालो? कैसी मुबारक कैसी बताई? तुम कोलो, भाई? हम हजुर बनले जमीर रंगीन, चनाब हलताफ हुसेन जमील रंगीन, मिजाज लगनावाले से आयातरकार, देखनी रहा भारा पुरका तक रंगीन है तो हम से इतनी लाकर मजबाता है क्यों वर्रा पुटे अरे लखनाउस से चलकर आ रहे हैं तोपल चैन की सांसों लेने दे तो सांस लेने के लिए बाहर पूरा मेदार पड़ा है यह हमारे सर पे क्यों खड़ी है मैं खड़े ले हूँ खड़ा हूँ यकिन नी आता तो मैं फोल के दिखाओं मुझे मालूम है तुझे शरम आरी है न बुटे तो दुलंग की तरह शरम आरी है कोई बात नी मैं खुदी खोले देता अरे तू आवी निकालता हूँ तेरी रंगेर में जाती अरे दो सोवर हूँगा और दो खिरूंगा मश्ची जी वकवास बंद कीजिये और सिदा पुलिस के हवाले कर दीजिये इसे पुलिस के हवाले मत कीज़े दिवान जी यहां के पुलिस किसी काम की नहीं है शंकर तुभे तो पलीस करिफ़तार करके ले गयी थी घर की पलीस थी सीमा? य़से ले गयी थी वैसे छोड़ दिया मैं समझी नहीं समझाने के लिए इस हवेली में दिवाण जी जो है क्यों हो दिवाण जी? इसे समझाईए हां लेकन बेटा, तुम आ काई से गए? लगता है आपको मेरे आने से खुशी नहीं हुई है आपको तो खुश होना चाहिए क्यों नहीं? क्यों नहीं, बेटा? हम वाक़े खुश है, हम बहुत खुश है बहुत खुशी हुई तो फिर, उठकर गले में लिए यह कैसी बात ही कर रहे हो तुम? तुम्हें मालूम नहीं, दिवाजी खड़े नहीं हो सकते? अरे हाँ, मैं तो भूली गया था कि यह खड़े नहीं हो सकते? फिर भी दिवाजी, कोशिश कीजिए, शायद खड़े हो सके बेटा, तुम्हें क्या हो गया है? दिवाजी खड़े नहीं हो सकते, हमने कितने इलाज कराए डॉक्टर, वैद, हकीम, सब कोशिश करके हाथ दे रानीमा, अगर आप बिचासते दे, तो क्या मैं एक छोड़ी सी कोशिश करके देखो? वो क्या है किनकी टामों के लिए मुझे? अचानक ही एक दवाई मिल गए क्या बात करतो बेटा, मैं सच-पुच खड़ा हो सकता हूँ खड़े क्या दिवाजी, आप तो भागे लगेंगे तो पर लाल लाए तुम्हारा बाप इंस्पेक्टर चंदरकान्त जज दिन राजासाब का खून हुआ, उसी दिन मुझे शक हो गया था ये काम अकेले कैर सिंग का नहीं है, इसके पीचे जरूर के बड़ी सादिश है लेकिन मैं ये कम ही नहीं सोच सकता था कि दिवान जी के रूप में ये शैदार अपने बेटे कहर से और आपके इंगदारों का साथ मिलकर इतना बड़ा खेल खेलेगा जंदकान जी आप क्या कहा है, मेरी तो कुछ समझ में नहीं हारा ये ठीक कह रहे है, रानीमा इस आपने ने अपने भाई के हम शकल होने का फायदा उठाया और हम सबको अंदेरे में रखा आपके असली दिवान जी तो वह है आपके ये हालत ये आपमी कौन है ये नाला एक मेरा चोटा भाई है रानीमा इसके सुरत मुझसे जरूर मिलती है लेकिन दिल का एक काला और दोखे बाज आदमी है सालों से इसके नजर इस हवेली के दौलत पर थी जिसको हासिल करने के लिए उसने अपने बेटे कैवसी के साथ ये पूरा जाल बिछाया है जिसमें मुंशी और आपकी बहन के बच्चे विशामी लहरा नहीं मागा मेरी धर में इसना बड़ा मुझसे धोका होता रहा और मुझे पता भी नहीं चला जम्रिकाम जी इन सबको मिरी नज़र से दूर कर दीजे मैं इनकी सूरा दीड़े ही देखना चाहती ले गए इन सबको यहां से ले तो जाओंगा लेकिन अभी नहीं इनके साथ-साथ मुझे एक और आदमी चाहिए जिसका नाम है कहर से जो आज तक सीमा के साथ शादी करने के सपने देख रहा है आज सीमा का चनम ने में और आपके इच्छा थी कि आज ये के दिन सीमा की शादी रहो आप शादी के तैयारे केजिए कहर सिंग जरूर आएगा मैं भी यही चाहता हूं रानिमा क्योंकि इसने मुझसे कहा था यह सीमा की शादी कहर सिंग से करके दिखाएगा मेरी नजरों के सामने इसलिए उसे मुझे आज तक जिंडा रखा लेकिन आज उसे पता चलेगा जीत हमें साथ सचाई की होती है सीमा की शादी होगी आज ही होगी वो भी शंकर के साथ होगी और तेरी नजरों के सामने होगी अजरों के सामने होगी तो खरनतेéma प्षish कि exertार मुझे आजड़गे प्से मुझेये च्रिपसускas जोएग्जाओ होँтесь प्देपसम अबब। न będę다 आपू, मैं आगया, आगया मैं, अरे बागल होगा है ये लोग, जिया रचाया जारा है, हाँ इन अक्कल के दुश्मलों को यह नहीं मालूम, कि इस बंड़त के नीचे बैठने का अधिकार, तिर्फ एक इससान को है, चहर सिंग को, तिर्फ चहर सिंग को आपने वो कावद तो तुने होगी, जिसकी लाठी, उसी की भैस मैं जानता था कि कहर सिंग के होते हुए, ये शादी कभी नहीं को सकती, मैं जानता था दुन वर्लों आएगा, आखिर तु बेता किसका है, आँ बाबू, मैं तो पैदा ही तेरा नाम रोशन करने के लिए हुआ हूँ, और वो तब ही होगा, जब मैं इन सालों का नाम निश पाई लागु सासुना, जटो क्यों, पैखाने से भाग कर ब्या रचाया जा रहा है, लेकिन मुझे पड़े अक्सोस के साथ ये कहना पड़ता है, कि इस जिन्दगी में तेरा ब्या नहीं हो सकेगा, पूछ क्यों, क्योंकि जब जिन्दगी ही नहीं रहेगी, तो ब्या कहां से होगा, क्यों पंड़ित? क्योंकि एस सबसे है, प्या कहां सक dön Key इसो काथ क्योंकि एसका बच्सक्प के प्रॉफी कि एसे होगा, क्योंकि जिन्दग है, जल शॉफे नहीं है, तो ऑ़ कर ग।? Griffith! Ha! śJ scale up! Huaaah! Ha! कि ऑाओउ 가서 कि ऑाओन कि ऑन कि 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 ऑन है इस आपको आपर आ इस चाहिए इस डिया अपर दिए अपर आपके जब ही तुम पर कोई वसी बताएगी तो तेरा वहां जाए तुझे बचाएगा और एक बात तुम्हारी सुधरा भेहन में मुझसे भी करिए कि अगर तुम्हारा चोर मामा कहीं पर मिंजा है तो उसको मारना दोसो लेकिन गिनना सिरफ 20 सरज नाजोर सुधरा बहन का तुझे कुछ कथी यह तो हो जाते शुरू है तो हो जाते हैं चुरू है यहिस तो पर न्यन्हार को रगाद कि थाँ ठॉफ खर सिफ कर दोड़ प्रम डाओ दॉब इशुआज मैं इशड़ अग सबस्टे एकल मानी प्रुटार चार्ड इशुग जाद एकल मी घट रादा एकल मुछे शार्प के अगर इंसे प्रुटार इद ग्रुए अगर इसे एकल मैं लал इसे को लो मुड़ा दाफिए एक नहार आ एकल द आघर। झाल आहां रप से बस एक दूा यह करो मैं हर जनम में तुम्हारी रहूं मैं बस यही एक सपना बुनूं मैं तेरे संसंग जियूं मैं मरूं कर झेरे सम्संध जियूं मैं मारूं C Noch? आप पुजारी जी है ना हाँ बेटा मैं ही वो भागहिन पुजारी हूँ जो तुम्हारी शादी के साथ फेरे पूरे नहीं करवा सका था इसका मतलब मैंने जो कुछ देखा वो सपना नहीं था जब तुम्हें मुझे पहचान लिया तो यह सपना कैसे हो सकता है यह तो प्रभु की लीला थी बगवान ने तुम्हें याद दिलाने के लिए तुम्हारे पिछले जन्म के इतिहास को दोराया है और यह सब सीमा की लग उसने मेरी बेहन के घर जन्म लिया और फिर बच्पन में एक दिन मुझसे कहने लगी कि बाबा मेरा नाम सीमा रखना नहीं तो मेरा शंकर मुझे पहचानेगा कैसे मैं तो उसी दिन समझ गया था कि हमारे आंगन में तुम्हारे जन्म जन्मांतर का प्यार पल रहा है और मुझे विश्वास हो गया कि तुमने भी कहीं ना कहीं दूसरा जन्म ले लिया है तुम जरूर आओगे तुम्हे आना ही होगा तुम दोनों का मिलाप अवश्य होगा लेकि मेरी सीमा है कहाओ मैंने तुम्हे देखते ही पैचान दिया था परसों से तुम्हारा ही इंदिजार कर रही थी इसलिए जान बूच कर तुम्हे यहां तक लाई मैंने पिछले जन्म में इसी मंदर में खगवान से मांगा था कि तु मुझे हर जन्म में मिलो और मुझे पूरा विश्वास था कि तु मुझे यही मिलोगे विवाह संपन हुआ भ्लार विवाच्चरक्रक्र sometime कि तु मुझे चाहमा था विवारां हुlier झाल झाल